नमस्कार मित्रों, Satya Vachan के इस धारावाहिक कार्यक्रम में एक बार फिर आज आप सबका मैं स्वागत करता हूं। परमेश्वर के वचन में निरंतर बने रहने से हम अपने अंदर एक चरित्रवान मनुष्य का निर्माण करते हैं। हम में से हर अच्छे चरित्र वाले व्यक्ति को पसंद करता है, यद्यपि हमारे अंदर वही गुण हो या चाहे ना हो, लेकिन हाँ, यदि हम में वह गुण नहीं भी है तो भी हम उसे पाना चाहते हैं। लेकिन प्रायः हम इसमें विफल हो जाते हैं, क्योंकि पाप का प्रभाव या स्वभाव हमारे अंदर जगह बनाए रखता है। परमेश्वर की इच्छा की खोज हमें इस संबंध में मदद या सहायता करती है, क्योंकि परमेश्वर ना सिर्फ सत्य है परंतु पवित्र भी है। उसका वचन हमें पवित्र जीवन की ओर अग्रसर करता है। इसलिए हम सत्य वचन में पवित्र शास्त्र बाइबल का क्रमवार अध्ययन करते हैं, ताकि पवित्र शास्त्र ही जो एकमात्र स्रोत है जिससे हम उसकी इच्छा को जान सकते हैं। पवित्र शास्त्र बाइबल के विद्वान जेम्स डब्ल्यू अलेक्जेंडर कहते हैं, परमेश्वर की इच्छा को खोज के उद्देश्य से परमेश्वर के वचन का अध्ययन एक गुप्त अनुशासन है, जिससे महानतम पात्रों या चरित्रों का निर्माण होता है या किया जाता है। मित्रों, इस कार्यक्रम के प्रति आपका समर्पण आपको महानतम पात्रों या पात्र या चरित्र की सूची में ला सकता है। इसलिए आप इस अध्ययन के द्वारा जानने का प्रयास करें कि परमेश्वर किन बातों का आपके जीवन में संचार करना चाहता है। यह अध्ययन आपको स्वयं के जीवन का मूल्यांकन करने में मदद या सहायता करेगा। हमारी शुभकामना है दोस्तों कि परमेश्वर आपको एक सुयोग्य जीवन दे। इसी आशा से आइए दोस्तों, हम शमूएल की पहली पुस्तक से आज के अध्ययन में आगे बढ़ते हैं।
प्रिय मित्रों, पिछले अध्ययन में हमने देखा कि दाऊद क्रोध से भरा पर्वत की ओर चला आ रहा था। अबीगैल दाऊद को दंडवत करती है। वह जो भी कर रही थी बुद्धिमानी से कर रही थी। वह अपने पति की ओर से क्षमा मांगती है कि वह मूर्ख और पशु समान था। तो आइए अब हम आगे देखेंगे पहला शमूएल की पुस्तक 25 अध्याय और उसके 25 पद। लिखा है, मेरा प्रभु उस दुष्ट नाबाल पर चित न लगाए, क्योंकि जैसा उसका नाम है वैसा ही वह आप है। उसका नाम तो नाबाल है और सचमुच उसमें मूर्खता पाई जाती है, परंतु मुझ तेरी दासी ने अपने प्रभु के जवानों को जिन्हें तूने भेजा था न देखा था। यहाँ दुष्ट से अर्थ है नकारा मनुष्य।
दाऊद के साथ अभद्र व्यवहार घातक हो सकता था। वह क्रोधी प्रवृत्ति का मनुष्य था। तब हम आगे पढ़ते हैं पहला शमूएल 25 अध्याय उसके 26 से 28 पद में। और अब हे मेरे प्रभु, यहोवा के जीवन के शपथ और तेरे जीवन की शपथ कि यहोवा ने जो तुझे खून से और अपने हाथ के द्वारा अपना पलटा लेने से रोक रखा है, इसलिए अब तेरे शत्रु मेरे प्रभु की हानि के चाहने वाले नाबाल ही के समान ठहरे। और अब यह भेंट जो तेरी दासी अपने प्रभु के पास लाई है, उन जवानों को दी जाए जो मेरे प्रभु के साथ चलते हैं। अपनी दासी का अपराध क्षमा कर, क्योंकि यहोवा निश्चय मेरे प्रभु का घर बसाएगा और स्थिर करेगा। इसलिए कि मेरा प्रभु यहोवा की ओर से लड़ता है और जन्म भर तुझ में कोई बुराई नहीं पाई जाएगी। यह दाऊद के जीवन का आरंभ था। पाप उसके जीवन में बाद में आया था, परंतु इस समय उसका जीवन सर्वथा शुद्ध था। वह परमेश्वर के लिए जी रहा था और परमेश्वर को प्रसन्न करना चाहता था। अबीगैल ने इस कारण उसकी प्रशंसा की। पहला शमूएल 25 के 29 में लिखा है, और यद्यपि एक मनुष्य तेरा पीछा करने और तेरे प्राण का ग्राहक होने को उठा है, तो भी मेरे प्रभु का प्राण तेरे परमेश्वर यहोवा की जीवन रूपी गठरी में बंधा रहेगा, और तेरे शत्रुओं के प्राणों को वह मानो गोफन में रखकर फेंक देगा। अबीगैल ने यद्यपि शाऊल का नाम नहीं लिया, वह शाऊल को ही उसके प्राणों का ग्राहक संदर्भित कर रही थी। उसने दाऊद के बारे में एक अत्यधिक विशिष्ट बात कही, मेरे प्रभु का प्राण तेरे परमेश्वर यहोवा की जीवन रूपी गठरी में बंधा रहेगा। मित्रों, ठीक यही मसीह यीशु में विश्वासी की स्थिति है। यूहन्ना अपनी पहली पत्री में प्रभु यीशु को अनंत जीवन कहता है। पहला यूहन्ना की पत्री एक अध्याय उसके दो पद में लिखा है, जीवन प्रकट हुआ और हमने उसे देखा और उसकी गवाही देते हैं और तुम्हें उस अनंत जीवन का समाचार देते हैं जो पिता के साथ था और हम पर प्रकट हुआ। जब आप और मैं उसमें विश्वास करते हैं कि वह उद्धार करता है, तब पवित्र आत्मा हमें विश्वासियों की देह में बपतिस्मा देता है। पहला कुरिन्थियों के पत्री बारह अध्याय के तेरह पद में पौलुस कहता है, हम सबने क्या यहूदी हो, क्या यूनानी, क्या दास हो, क्या स्वतंत्र, एक ही आत्मा के द्वारा एक देह होने के लिए बपतिस्मा लिया और हम सबको एक ही आत्मा पिलाया गया। आप और मैं विश्वासियों की देह मसीह की देह में मसीह में विश्वास लाने के कारण लाए गए हैं। हमें मसीह में कहा गया है और जो मसीह में हैं उन पर दंड की आज्ञा नहीं।
अब हम आगे देखते हैं, अबीगेल ने आगे कहा, पहला शमूएल 25 अध्याय उसके 30 और 31 पद में, इसलिए जब यहोवा मेरे प्रभु के लिए यह समस्त भलाई करेगा जो उसने तेरे विषय में कही है और तुझे इस्राएल पर प्रधान करके ठहराएगा, तब तुझे इस कारण पछताना न होगा या मेरे प्रभु का हृदय पीड़ित न होगा कि तूने अकारण खून किया और मेरे प्रभु ने अपना पलटा आप लिया है। फिर जब यहोवा मेरे प्रभु से भलाई करे तब अपनी दासी को स्मरण करना। ध्यान दीजिए, अबीगेल के कहने का अर्थ था, मेरे पति ने जो किया उसे स्मरण न रख, तू राजा होगा। पहला शमूएल 25 के 32 और 33 पद में लिखा है, दाऊद ने अबीगेल से कहा, इस्राएल का परमेश्वर यहोवा धन्य है जिसने आज के दिन मुझसे भेंट करने के लिए तुझे भेजा है, और तेरा विवेक धन्य है और तू आप ही धन्य है कि तूने मुझे आज के दिन खून करने और अपना पलटा आप लेने से रोक लिया है। दाऊद अबीगेल का आभारी था कि उसने बड़ी बुद्धिमानी से उसे एक ऐसा कदम उठाने से बचा लिया जिसके लिए उसे बाद में पछताना पड़ता। पहला शमूएल 25 के 35 में लिखा है, तब दाऊद ने उसे ग्रहण किया जो वह उसके लिए लाई थी। फिर उससे उसने कहा, अपने घर कुशल से जा, सुन, मैंने तेरी बात मानी है और तेरी विनती ग्रहण कर ली है। दाऊद ने अबीगेल का भोजन, परामर्श और व्यक्ति स्वीकार किया। तब आगे लिखा है, पहला शमूएल 25 अध्याय उसके 36 से 38 पद में, तब अबीगेल नाबाल के पास लौट गई और क्या देखती है कि वह घर में राजा का सा भोज कर रहा है और नाबाल का मन मगन है और वह नशे में अति चूर हो गया है। इसलिए उसने भोर के उजाले होने से पहले उससे कुछ भी ना कहा। सवेरे जब नाबाल का नशा उतर गया तब उसकी पत्नी ने उसे कुल हाल सुना दिया। तब उसके मन का हियाव जाता रहा और वह पत्थर सा सुन्न हो गया। और दस दिन के पश्चात यहोवा ने नाबाल को ऐसा मारा कि वह मर गया। मेरे प्रियो, उस रात नाबाल ने बड़ा भोज किया और बहुत मदिरा पान किया। सुबह जब वह होश में आया तब अबीगेल ने उसे दाऊद के बारे में बताया। तब उसके मन का हियाव जाता रहा और वह पत्थर सा सुन्न हो गया। उसे क्या हुआ? क्या उसे दिल का दौरा पड़ा था? यह अच्छा हुआ कि परमेश्वर ने अबीगेल को हस्तक्षेप हेतु प्रेरित किया, नहीं तो दाऊद के हाथ खून से रंग जाते और परमेश्वर ऐसा नहीं चाहता। अब दाऊद क्या करेगा?
पहला शमूएल 25 अध्याय के उनतालीस पद में लिखा है, नाबाल के मरने का हाल सुनकर दाऊद ने कहा, धन्य है यहोवा जिसने नाबाल के साथ मेरी नाम धराई का मुकदमा लड़कर अपने दास को बुराई से रोक रखा और यहोवा ने नाबाल की बुराई को उसी के सिर पर लाद दिया है। तब दाऊद ने लोगों को अबीगैल के पास इसलिए भेजा कि वे उससे उसकी पत्नी होने की बातचीत करें। जब दाऊद ने सुना कि नाबाल की मृत्यु हो गई, तब उसने अबीगैल से विवाह करना चाहा। उसने दाऊद से मार्ग में भेंट करते समय कहा था, जब यहोवा मेरे प्रभु से भलाई करे तब अपनी दासी को स्मरण करना। दाऊद ने परमेश्वर का हाथ उसमें देख लिया था। परमेश्वर सुंदरता को भी काम में लेता है। उस दिन मार्ग में जब दाऊद ने उसके परामर्श के लिए उसे धन्यवाद कहा था, तब दो महान व्यक्तित्व आमने सामने खड़े थे। नाबाल की मृत्यु के बाद दाऊद ने उसके सामने विवाह का प्रस्ताव रखा और उसने स्वीकार किया। यह दाऊद के जीवन के दूसरे भाग का आरंभ था। अब कुछ और भी हुआ जिसकी अनुमति परमेश्वर ने नहीं दी थी। आइए पढ़ें पहला शमूएल 25 उसके 43 और 44 पद। लिखा है, दाऊद ने इज़राइल नगर की अहीनोअम को भी ब्याह लिया, तो वे दोनों उसकी पत्नियाँ हुई। परंतु शाऊल ने अपनी बेटी दाऊद की पत्नी मीकल को लेश के पुत्र गल्लीमवासी पलती को दे दिया था। उसके जीवन में पाप आया। मित्रों, वह एक कठोर मनुष्य था और कठोर जीवन जी रहा था। एक दिन वह हत्यारा बन गया, क्योंकि परमेश्वर ने उसे अपने मन का मनुष्य कहा। तो इसका अर्थ क्या यह था कि परमेश्वर ने उसका जीवन सत्यापित किया? हम देखेंगे कि जब दाऊद ने परमेश्वर के लिए भव्य मंदिर बनाने की इच्छा प्रकट की, तब परमेश्वर को उससे कहना पड़ा, नहीं, परमेश्वर उसे मंदिर बनाने की अनुमति नहीं देगा, क्योंकि उसके जीवन में पाप था। मित्रों, यहाँ पर अध्याय 25 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 26 से बनाए रखेंगे। इसका विषय है दाऊद द्वारा शाऊल को दूसरी बार जीवन दान। दाऊद ने जीप के जंगल में दूसरी बार शाऊल को जीवन दान दिया। शाऊल और दाऊद में विषमता देखिए। शाऊल स्पष्ट जानता था कि दाऊद परमेश्वर की पसंद था, परंतु वह फिर भी उसे घात करना चाहता था।
दाऊद जानता था कि शाऊल अभिषिक्त राजा है, अतः वह उसे नहीं मारता है। हम देखते हैं दाऊद ने दूसरी बार शाऊल को जीवन दान दिया। आइए पढ़ें पहला शमूएल 26 अध्याय उसके एक और दो पद। लिखा है, फिर जीपी लोग गीबा में शाऊल के पास जाकर कहने लगे, क्या दाऊद उस हकीला नाम पहाड़ी पर जो यशीमोन के सामने है छिपा नहीं रहता? तब शाऊल उठकर इसराइल के तीन हजार छांटे हुए योद्धा संग लिए हुए गया कि यहूदा को जीप के जंगल में खोजे। शाऊल दाऊद के विनाश का दूसरा अभियान आरंभ करता है। दाऊद जंगल में भागा और शाऊल ने उसका पीछा किया। दाऊद एक उत्तम सिपाही था और वह वहां का भूगोल जानता था, इस कारण वह एक अच्छा सेना नायक था। हम पढ़ते हैं पहला शमूएल 26 के चार में लिखा है, तब दाऊद ने भेदियों को भेजकर निश्चय कर लिया कि शाऊल सचमुच आ गया है। दाऊद को विश्वास नहीं हो रहा था कि शाऊल अपरिचित क्षेत्र में आएगा। यह एक ऐसी सैनिक भूल थी कि दाऊद को भेदिए भेजने पड़े कि उस क्षेत्र में शाऊल की उपस्थिति का सच्चा समाचार लाएं। उसके भेदियों ने पुष्टि की कि शाऊल वहां था। पहला शमूएल 26 के पांच में आगे लिखा है, तब दाऊद उठकर उस स्थान पर गया जहां शाऊल पड़ा था, और दाऊद ने उस स्थान को देखा जहां शाऊल अपने सेनापति नेर के पुत्र अब्नेर समेत पड़ा था। शाऊल तो गाड़ियों की आड़ में पड़ा था और उसके लोग उसके चारों ओर डेरे डाले हुए थे। दाऊद और उसके साथी छिपे हुए तो थे, परंतु वे अपने स्थान से शाऊल और उसके सैनिकों को देख सकते थे। पहला शमूएल 26 उसके छह और सात पद में आगे पढ़ते हैं, तब दाऊद ने हित्ती अहीमेलेक और सरूयाह के पुत्र योआब के भाई अबीशै से कहा, मेरे साथ उस छावनी में शाऊल के पास कौन चलेगा? अबीशै ने कहा, तेरे साथ मैं चलूंगा। अतः दाऊद और अबीशै रातों रात उन लोगों के पास गए और क्या देखते हैं कि शाऊल गाड़ियों की आड़ में पड़ा सो रहा था और उसका भाला उसके सिरहाने भूमि में गड़ा है और अब्नेर और योद्धा लोग उसके चारों ओर पड़े हुए हैं। दाऊद और अबीशै शाऊल की छावनी में गए और देखा कि शाऊल अपने सैनिकों के मध्य सो रहा है। उसका भाला उसके सिर के पास भूमि में गड़ा हुआ था। पहला शमूएल 26 के आठ में लिखा है, तब अबीशै ने दाऊद से कहा, परमेश्वर ने आज तेरे शत्रु को तेरे हाथ में कर दिया है, इसलिए अब मैं उसको एक बार ऐसा मारूं कि भाला उसे बेधता हुआ भूमि में धंस जाए और मुझको उसे दूसरी बार मारना न पड़ेगा।
अबीशै ने दाऊद से कहा, मैं उसे एक वार में समाप्त कर दूंगा और तुझे अपने बैरी से मुक्ति मिल जाएगी, मुझे अनुमति दे। पहला शमूएल 26 के 9 पद में लिखा है, दाऊद ने अबीशै से कहा, उसे नाश न कर, क्योंकि यहोवा के अभिषिक्त पर हाथ चलाकर कौन निर्दोष ठहर सकता है। मित्रों ध्यान दीजिए, दाऊद के पास शाऊल को मारने का अवसर था, परंतु उसने इनकार किया। वह परमेश्वर के अभिषिक्त पर हाथ नहीं उठाएगा। पहला शमूएल 26 के 10 में लिखा है, फिर दाऊद ने कहा, यहोवा के जीवन के शपथ, यहोवा ही उसको मारेगा, या वह अपनी मृत्यु से मरेगा, या वह लड़ाई में जाकर मर जाएगा। दाऊद ने कहा, यहोवा ही उसको मारेगा। दाऊद इब्रानियों के पत्र 10 अध्याय के 30 पद का सिद्धांत मानता था। पलटा लेना मेरा काम है, मैं ही बदला लूंगा। पहला शमूएल 26 उसके 11 और 12 पद में आगे हम पढ़ते हैं, यहोवा न करे कि मैं अपना हाथ यहोवा के अभिषिक्त पर बढ़ाऊं। अब उसके सिरहाने से भाला और पानी की सुराही उठा ले और हम यहाँ से चले जाएं। तब दाऊद ने भाले और पानी की सुराही को शाऊल के सिरहाने से उठा लिया और वे चले गए, और किसी ने इसे न देखा और न जाना और न कोई जागा, क्योंकि वे सब इस कारण सोए हुए थे कि यहोवा की ओर से उनमें भारी नींद समा गई थी। दाऊद ने जो किया वह कठिन काम नहीं था। उसने उसका भाला और पानी की सुराही उठा ली। कोई नहीं जागा, क्योंकि परमेश्वर ने उनमें भारी नींद समा दी थी। पहला शमूएल 26 अध्याय के 13 पद में लिखा है, तब दाऊद दूसरी ओर जाकर दूर के पहाड़ की चोटी पर खड़ा हुआ और दोनों के बीच बड़ा अंतर था। दाऊद शाऊल की छावनी से निकलकर अपने स्थान पर नहीं गया, वह शाऊल की छावनी की दूसरी ओर गया और एक पहाड़ पर खड़ा हो गया। वह ऐसा स्थान था कि यदि कोई उस पर आक्रमण करता तो वह बचकर निकल सकता था। पहला शमूएल 26 अध्याय के 14 से 17 पद में हम पढ़ते हैं, और दाऊद ने उन लोगों को और नेर के पुत्र अब्नेर को पुकार के कहा, हे अब्नेर, क्या तू नहीं सुनता? अब्नेर ने उत्तर देकर कहा, तू कौन है जो राजा को पुकारता है? दाऊद ने अब्नेर से कहा, क्या तू पुरुष नहीं है? इस्राएल में तेरे तुल्य कौन है? तूने अपने स्वामी राजा की चौकसी क्यों नहीं की? एक जन तो तेरे स्वामी राजा को नाश करने घुसा था। जो काम तूने किया है वह अच्छा नहीं। यहोवा के जीवन के शपथ, तुम लोग मारे जाने के योग्य हो, क्योंकि तुमने अपने स्वामी यहोवा के अभिषिक्त की चौकसी नहीं की।
और अब देख, राजा का भाला और पानी की सुराही जो उसके सिरहाने थी वे कहाँ हैं? तब शाऊल ने दाऊद का बोल पहचान कर कहा, हे मेरे बेटे दाऊद, क्या यह तेरा बोल है? दाऊद ने कहा, हाँ मेरे प्रभु राजा, मेरा ही बोल है। प्रियो, स्पष्ट कहूँ तो दाऊद अब्नेर का ठट्ठा कर रहा था, क्योंकि वह शाऊल का सेनापति था और शाऊल की रक्षा करना उसका कर्तव्य था। दाऊद ने राजा को नहीं मारा, उसका स्वभाव अद्भुत था। दाऊद को विश्वास था कि परमेश्वर बदला लेगा। दाऊद की आलोचना करना हमारे लिए आसान है, परंतु क्या हम अपने बैरियों को परमेश्वर के हाथों में छोड़ देते हैं कि वही बदला ले? हम इस स्थिति को अपने हाथ में लेकर अपने दोष लगाने वालों को उत्तर देते हैं और उनसे बदला लेते हैं। परमेश्वर ने कहा, मुझे स्थिति संभालने दो, तुम विश्वास में आचरण करो, मुझ पर भरोसा रखो। हम देखेंगे कि दाऊद का भरोसा परमेश्वर पर था और परमेश्वर ने शाऊल का नाश किया। पहला शमूएल 26 अध्याय के 25 पद में लिखा है, शाऊल ने दाऊद से कहा, हे मेरे बेटे दाऊद, तू धन्य है, तू बड़े बड़े काम करेगा और तेरे काम सफल होंगे। तब दाऊद ने अपना मार्ग लिया और शाऊल भी अपने स्थान को लौट गया। यद्यपि शाऊल ने अपनी गलती मान ली और दाऊद का पीछा करना छोड़ दिया। दाऊद जानता था कि वह राहत अस्थायी है। हम देख सकते हैं कि दाऊद का मन अति निराश है। वह भागते भागते और गुफाओं में छिपते छिपते थक गया था। यहाँ पर अध्याय 26 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 27 से बनाए रखेंगे। इसमें हम देखेंगे दाऊद पलिश्तियों के देश में है। पहला शमूएल 27 अध्याय उसके एक पद में लिखा है, तब दाऊद सोचने लगा, अब मैं किसी न किसी दिन शाऊल के हाथ से नाश हो जाऊंगा। अब मेरे लिए उत्तम यह है कि मैं पलिश्तियों के देश में भाग जाऊं। तब शाऊल मेरे विषय निराश होगा और मुझे इस्राएल के देश के किसी भाग में फिर न ढूंढेगा। यूं मैं उसके हाथ से बच निकलूंगा। यह दाऊद के जीवन की विशेषता विश्वास की ऊंची स्थिति से गिरना है। यह पतन का समय था। अब्राहम के साथ भी ऐसा ही हुआ था। इसहाक और याकूब के साथ भी ऐसा ही हुआ था। ऐसा प्रतीत होता है कि परमेश्वर के भक्तों में अधिकांश के साथ ऐसा ही होता है।
पहला शमूएल सत्ताईस उसके दो से छह में लिखा है, तब दाऊद अपने छह सौ संगी पुरुषों को लेकर चला गया और गत के राजा माओक के पुत्र आकीश के पास गया और दाऊद और उसके जन अपने अपने परिवार समेत गत में आकीश के पास रहने लगे। दाऊद तो अपनी दो स्त्रियों के साथ अर्थात इजरायली अहीनोम और नबाल की स्त्री कर्मेली अबीगेल के साथ रहा। जब शाऊल को यह समाचार मिला कि दाऊद गत को भाग गया है, तब उसने उसे फिर कभी न ढूंढा। दाऊद ने आकीश से कहा, यदि मुझ पर तेरे अनुग्रह की दृष्टि हो तो देश की किसी बस्ती में मुझे स्थान दिला दे जहां मैं रहूं। तेरा दास तेरे साथ राजधानी में क्यों रहे? तब आकीश ने उसे उसी दिन सिगलग बस्ती दी। इस कारण से सिगलग आज के दिन तक यहूदा के राजाओं का बना है। आगे देखते हैं, नाबाल की मृत्यु के बाद दाऊद ने नाबाल की विधवा से विवाह कर लिया। अब जीपी लोग शाऊल से कहने लगे कि वह दाऊद को पकड़वा देंगे। अतः शाऊल तीन हजार योद्धा लेकर दाऊद को खोजने जीप के जंगल में गया। दाऊद दूर एक पहाड़ की चोटी पर खड़ा हुआ और पुकार कर अब्नेर से कहा कि उसने अपने स्वामी यहोवा के अभिषिक्त की चौकसी नहीं की। मित्रों, यहाँ पर अध्याय सत्ताईस समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 28 से जारी रखेंगे। अध्याय 28 में शाऊल इंदौर में रहने वाले एक भूत सिद्धि करने वाली के पास गया। यहाँ अनेक प्रश्न उठते हैं। पहला और मुख्य प्रश्न यह है, क्या वह स्त्री सच में शमूएल को मृतकों में से ला पाई थी? इसके अनेक प्रस्तावित उत्तर हैं। पहला है, कुछ टीकाकार इसे छल कहते हैं। उनके अनुसार वह स्त्री एक पेट बोली थी। दूसरा, कुछ का कहना है कि प्रिय मृतक जनों से संपर्क करने की गहन लालसा मनुष्य को छल का शिकार बना देती है। तीसरा, विचारकों का एक समूह मानता है कि उसने शमूएल को वास्तव में मृतकों में से बुलाया था, परंतु यह विचार अतर्कसंगत और बाकी हिस्से से सुसंगत नहीं है। पलिश्ती आक्रमण की तैयारी में थे और शाऊल इंदौरवासी भूत सिद्धि करने वाली के पास जाता है। पहला शमूएल 28 अध्याय के एक से चार पद में हम पढ़ते हैं, उन दिनों में पलिश्तियों ने इसराइल से लड़ने के लिए अपनी सेना इकट्ठी की। तब आकीश ने दाऊद से कहा, निश्चय जान कि तुझे अपने जनों समेत मेरे साथ सेना में जाना होगा।
दाऊद ने आकीश से कहा, इस कारण तू जान लेगा कि तेरा दास क्या करेगा। आकीश ने दाऊद से कहा, इस कारण मैं तुझे अपने सिर का रक्षक सदा के लिए ठहराऊँगा। शमूएल तो मर गया था और समस्त इस्राएलियों ने उसके विषय छाती पीटी और उसको उसके नगर रामा में मिट्टी दी थी। और शाऊल ने ओझों और भूत सिद्धि करने वालों को देश से निकाल दिया था। जब पलिश्ती इकट्ठे हुए और शूनेम में छावनी डाली तो शाऊल ने सब इस्राएलियों को इकट्ठा किया और उन्होंने गिलबो में छावनी डाली। मित्रों, पलिश्ती इसराइल से युद्ध की तैयारी में सेना का विरल विन्यास करते हैं। दाऊद ने स्पष्ट वचन नहीं दिया कि वह पलिश्तियों के इस युद्ध में सहायता करेगा, वह यथासंभव बचेगा। शाऊल ने गिलबो में छावनी डाली। मित्रों, यहाँ पर आज हमारे अध्ययन का समय समाप्त होता है।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, अब तक हम दाऊद को धैर्य के साथ कार्य करते हुए देख रहे हैं, लेकिन आज के अध्ययन में हम दो बातों को देखते हैं। एक यह कि विवाह के संबंध में वह पाप से प्रभावित होता है। दूसरा, अति के कारण धैर्य खोने लगता है और अपने जीवन पर प्रश्न करता है कि कब तक भागता रहूँगा। दोनों बातें प्रकट करती है कि वह हमारे समान सामान्य और साधारण व्यक्ति था जो महान बन गया। वह महान था इसलिए धैर्यवान था, ऐसा नहीं है। उसके अंदर हमारे समान ही सीमाएँ थीं। उसकी कमियों को नमूना बनने के लिए बाइबल समर्थन नहीं करती है। अर्थात कोई कहे कि यदि दाऊद ने गलती किया तो हमें भी गलती करने का अधिकार वचन हमें में देता है या वचन में लिखे जाने के कारण हमें मिलता है, ये सत्य नहीं है। सत्य यह है कि हम उन गलतियों को ना दोहराएँ या ना करें। बाइबल में वर्णित ऐतिहासिक बातें इसलिए लिखी गई हैं जिससे कि हम इस बात को जान सकें कि परमेश्वर सबका लेखा रखता है। यदि ये प्रकट ना हो तो हम निरंतर चूक करते रहेंगे। दाऊद हतोत्साहित हुआ, लेकिन शाऊल के संबंध में धैर्य और पवित्रता का एक अद्भुत उदाहरण वह प्रस्तुत करता है, क्योंकि वह परमेश्वर की बाट जो होता था। अभिषिक्त के संबंध में वह कोई गलती करना नहीं चाहता था, परंतु परमेश्वर के न्याय की प्रतीक्षा करता है। परमेश्वर हमारे जीवन से ऐसे ही गुणों को देखना चाहते हैं।
परमेश्वर के द्वारा नियुक्त व्यक्ति के संबंध में यदि वह गलत भी है तो परमेश्वर ही न्याय करेगा, उसका न्याय परमेश्वर करेगा। हम सिर्फ उसके मन फिराव के लिए प्रार्थना कर सकते हैं और परमेश्वर की ओर निहार सकते हैं या ताक सकते हैं। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करें कि परमेश्वर हमारे अंदर ऐसे गुण निर्मित करे। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु ऐसे उदाहरणों के लिए जो आपके पवित्र वचन बाइबल में हमें मिलता है। प्रभु हमें सामर्थ्य दें पिता कि हम भी इन वचनों के अनुसार अपने जीवन को ढालने पाएं। पिता, कई बार हम अपने अगुओं को देखकर, अपने लोगों को देखकर निराश होते हैं। जो हमें दुख देते हैं हम उन्हें श्राप देने लगते हैं। जो हमें सताते हैं पिता, हम उनसे बदला लेने का प्रयास करते हैं। लेकिन प्रभु हमने देखा कि दाऊद किस रीति से प्रभु आपके अभिषिक्त शाऊल के प्रति प्रभु वो धैर्यवान बना रहा, उसके लिए प्रार्थना करते रहा और कभी प्रभु उसके ऊपर उसने हाथ नहीं उठाया। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं कि हमें भी ऐसी समझ और बुद्धि दें। हमारे सारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते पिता कि वे अपने परिवारों के अंदर इन गुणों को, इन चरित्रों को निर्मित करने का कार्य करें पिता। वे धैर्य के साथ प्रतीक्षा करें, उनके लिए प्रार्थना करें, क्योंकि आपका वचन हमें यही सिखाता है कि अपने अधिकारियों के लिए, अपने अगुओं के लिए हम निरंतर प्रार्थना करते रहें। प्रभु हम जानते हैं कि आप सबका न्याय करेंगे। हर एक परिस्थिति में प्रभु जी आप हमारे साथ खड़े रहेंगे यदि हम धैर्य के साथ आपके प्रति बाट जोहते रहते हैं। प्रभु इस प्रार्थना को सुनने के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं और इस विनती को प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, इसलिए सुने और अपनी महिमा के लिए ग्रहण करें। आमीन। दोस्तों, आज के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आपको धन्यवाद देते हैं। अगले प्रसारण में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन जी हाँ, आप एसएमएस करना ना भूलें। यदि आपके पास प्रार्थना निवेदन है तो कृपया हमें एसएमएस के द्वारा सूचित करें या आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। अगले प्रसारण तक प्रभु के साथ बने रहें। धन्यवाद।